बच्चों, आज हम जिस टॉपिक को चर्चा के लिए आपके सामने ले आए हैं वो टॉपिक है डेंगू फीवर। आजकल आप देख रहे होंगे अक्टूबर नवंबर महीने में मोस्टली ये हमारे देश में बहुत तेजी से फैलता है। जहां भी देखो डेंगू के मरीज है, डेंगू मरीज है। लेकिन ये चीज से मुझे घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसका फैटल रेट या कहते हैं कि जीवन जाने की जो है उम्मीदें हैं वो केवल एक परसेंट तक ही मानी जाती है। तो अब चक्कर ये क्यों है? क्योंकि ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट है। लेकिन हम कहते हैं कि अगर हम इसका बचाव कर सके, इसके विषय में पूरी जानकारी अगर हमारे अंदर रहेगी तो वो एक परसेंट को भी हम अवॉइड कर सकते हैं। तो आइए फिर हम चर्चा को आगे बढ़ाते हैं कि क्या चीज है डेंगू फीवर। डेंगू वायरस से संक्रमित एडीज इजिप्टी मच्छरों के काटने से होता है। अब क्या है कि मच्छर तो कई तरह के होते हैं, लेकिन जो एडीज एजिप्टी मच्छर होता है, इसके पैर के अंदर सफेद सफेद धारियां होती हैं, है ना। तो ये क्या करता है, जब काटता है तो ये मादा है, फीमेल है, एक भी किसी भी इन्फेक्टेड संक्रमित आदमी को काट लिया तो अब फिर जब दूसरे पे गया तो उसको काटेगा तो उसको होगा, फिर तीसरे को काटेगा तो उसको होगा। तो अब चक्कर ये है कि इसी से हमको बचाव करना है। ये तो वो कैरियर है, वो मच्छर है जो किसको फैलाता है। यहां तक कि आपने सुना होगा जब चिकनगुनिया या जीका वायरस आदमी के अंदर होता है, उसका भी कैरियर यही है। ये भी क्या करता है, एक आदमी से दूसरे, दूसरे से तीसरे एंड सो ऑन, इसको संक्रमित करता जाता है। अब इसके बारे में देखें, इसके टोटल जो है इस वायरस के चार वेरिएंट है, चार अलग अलग वायरस हैं, इनको मिलाकर कहा जाता है सीरोटाइप, ठीक है। और इसी से डेंगू फैलता है। इसका सीरोटाइप का मतलब क्या हुआ कि D N DENV one, DENV two, DENV three, DENV four, ये चार वेरिएंट है। इसका मतलब है ये किसी को चार बार संक्रमित कर सकता है, इन्फेक्ट कर सकता है, ठीक। और इसी से डेंगू फैलता है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि यह जो है दिन में ही ज्यादा एक्टिव रहता है, मतलब कि सूर्यास्त के पहले और सूर्योदय के बाद ये एक्टिव होता है। और तीसरी चीज यह है, और फिर आते हैं कि तीन फीट की ऊंचाई तक उड़ सकता है। अब अक्सर लोग कहते हैं कि भाई हमने तो हाफ पैंट के नीचे फुल पैंट पहन रखा है या जो भी पहन रखा, पजामा पहन रखा है, ऊपर कोई बात नहीं, नंगे बदन घूम रहे हैं, इसके ऊपर तो जा ही नहीं सकता। अरे भाई ऐसी गलतफहमी क्यों आपको है? ये बताइए कि आप किसी बहुमंजिली इमारत पर, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग पे जब जाते हैं तो क्या सीधे चढ़ जाते हैं? स्टेप वन स्टेप पे आए, टू पे आए, थ्री पे आए, फोर पे आए, तो ठीक है उसकी कैपेसिटी थ्री फीट तक है, लेकिन वो क्या करेगा, वो तीन फीट तक आने के बाद कहीं पैरों पर कहीं आकर के फंस गया, उसके बाद ऊपर चला गया। इसका मतलब कि आदमी की हाइट कितनी भी हो, किसी भी ऊंचाई पर है, वो वहां तक पहुंच सकता है, उसके लिए कोई भी चीजें जो है रिचेबल है। मतलब उसकी विदिन ऐसा नहीं कि आप लिमिट बांध के तीन फीट के बाद अब वो कुछ कर ही नहीं सकता है। वो ठीक है तीन फीट गया, फिर छह फीट गया, नौ फीट गया, कहीं पर भी किसी को काट सकता है जाकर के। तीसरे ठीक है, ये सौ फीट तक उड़ सकता है। एक बार जब उड़ेगा तो सौ फीट में जाकर के इसकी एनर्जी ऑलमोस्ट जीरो होने लगती है, फिर नीचे आने लगता है। उससे ज्यादा ये बहुत ज्यादा दूरी तक दौड़, सॉरी बहुत दूर तक उड़ नहीं सकता है।
ठीक है। और फिर क्या है, डेंगू को लक्षण दो से सात दिन तक रहता है। पहली चीज ये है कि डेंगू जब काटता, जब मच्छर ये काटता है तो उनके इन्फेक्शन के बाद उसके संक्रमण का जो अपीयरेंस होता है किसी को, वो करीब क्या होता है, तीन दिनों के बाद दिखाई पड़ना लगता है। जब आदमी को इसका सिम्टम आता है तब उसको लगता है कि यार हो न हो उसको डेंगू हो गया हो, और दो से सात दिन के अंदर इसको क्योर भी किया जा सकता है। तो अब हम देखते हैं कि इसके सिम्टम क्या होता है। पहला सब मेन सिम्टम क्या है, बुखार जो 40 डिग्री सेल्सियस से लेकर के forty, up to 40 degree Celsius, जिसको कि दूसरे टेम्परेचर के थर्मामीटर पे चेक करते हैं तो थर्मामीटर पे वो फ़ारेनहाइट में होता है, वो 104 डिग्री फ़ारेनहाइट तक अगर उसको फीवर है तो वो हो सकता है ही may be infected by dengue virus. ठीक है, अब आता है तीसरा कि अब क्या उसके सिम्टम्स क्या होते हैं। अगर फीवर हो गया तो केवल फीवर का मतलब क्या मान लें कि हम उसको अब डेंगू हो गया, नहीं, फीवर तो बहुत कारण हो सकता है, लेकिन अब उसके आगे जो सिम्टम्स दिखाई पड़, लक्षण दिखाई पड़ रहे हैं, अगर ऐसा है तो वो निश्चित रूप से डेंगू से इन्फेक्टेड है। पहला क्या, भयानक सिर दर्द। भयानक सिर दर्द, वो क्या करेगा, ओहो बहुत ही दर्द हो रहा है, ऐसे हो रहा है, इसका मतलब क्या है कि हो सकता है। फिर आंख के पीछे दर्द, आंखें उसकी दर्द हो रही है, बहुत ही देखने का मन नहीं कर रहा, आंखें दर्द कर रही है, कुछ पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, कुछ भी हम देख नहीं सकते। अब क्या है, वो है आंखों के पीछे का दर्द। फिर तीसरा जी मचलाना, आदमी कहता जी मचल रहा है या उल्टी नहीं हो पा रही है, लेकिन जी मचल रहा है, ये भी एक सिम्टम है। फिर उल्टी भी हो गई, ये सिम्टम है। फिर क्या है, ग्रंथियों में सूजन, ग्लैंड है, ग्लैंड है, ये है ग्लैंड है, थायराइड ग्लैंड है, अगर इसके अंदर स्वेलिंग आ रही जो कि अपीयर होता है, बिल्कुल सामने दिखता है, तो वो भी उसका लक्षण है। फिर क्या आता है, रैश। रैश क्या होता है, बॉडी के ऊपर अगर लाल लाल चकत्ते आने लगे, कुछ तरह के एबनॉर्मल चीजें लेकर कर यार ये क्या हो रहा है, रेडिश है, तो वो भी उसका रीजन हो सकता है। फिर आता है, मतलब ये जो टोटल सेवन है मान लीजिए, इसको तो आम आदमी अपने से भी समझ सकता है, थर्मामीटर आपका है, टेम्परेचर चेकिंग कर सकते हैं, ये सब चीजें दिखा तो आपको अपने आप ही मालूम होती है। इसका मतलब अगर ऐसा है तो ये मान लेना चाहिए कि उसको डेंगू है। अब आता है इसमें और क्या होता है, लीवर का आकार बढ़ जाता है, जिससे पेट में पानी का अधिकता हो जाती है। अब लीवर के आकार को हम तो चेक नहीं कर सकते हैं, उसको तो डॉक्टर ही बताता है। ठीक, अगर ऐसा हो तो डॉक्टर चेक करेगा तो उसको मालूम होगा यहाँ पर। इससे क्या होता है, पेट के अंदर पानी बहुत ज्यादा आने लगता है। अब क्या आता है, अब अल्टीमेटली क्या होता है, अल्टीमेटली जो चीजें फैटल होनी हो, होनी होती है, जो कि मृत्यु का कारण बन सकता है, वह है ब्लड की कमी और प्लेटलेट्स कम होने लगता है। ये भी अपनी डॉक्टर जो है पैथोलॉजी में की जो रिपोर्ट आती है उस पर डायग्नोसिस करके बताता है कि ऐसा होता है। तो सिम्टम तो आपको मालूम हो गया, डॉक्टर भी जान गया कि भाई क्या है। लेकिन अब किसी को डेंगू हो ही ना हो, इसके लिए हम नॉर्मल कोर्स में क्या बचाव कर सकते हैं कि ये स्थिति ही ना आने पाए कि किसी को घर में डेंगू हो।
तो अब क्या है, पहला बचाव है, हमने देखा प्रिवेंशन, कहते हैं ना कि prevention is better than cure. परहेज जो है इलाज से अच्छा है। किसी चीज को अगर हम परहेज ही करते रहेंगे तो अपने आप इलाज की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक, घर में या आसपास पानी जमा ना होने दे, उसे हर सप्ताह बदलते रहें। ये जो आपका एडीज है यह साफ पानी में अंडे देता रहता है और उसी के अंदर फर्टाइल होने के बाद जब उसे निकलते हैं तो बहुत ज्यादा कई गुना जो मच्छर बाहर को निकलते हैं। तो अब चक्कर ये है, ये भी देखिए साफ और स्थिर पानी के अंदर ही ये डेवलप होता है। जैसे हम लोग कूलर का पानी करते हैं, कहीं बगल में टैंक का पानी रखे हुए हैं, वो कांस्टेंट है, उसके अंदर फ्लो बहुत ज्यादा नहीं और साफ भी रहता है। तो अगर ऐसा है तो उसको फ्रिक्वेंटली बदलते रहिए, हर सप्ताह बदलते रहिए, या तो क्या होगा उससे मच्छर वो पनप नहीं पाएंगे और वो हमारे एडीज यहाँ पे अंडे नहीं दे पाएगा। त्वचा को ढक करके रखें। अब मैंने कह दिया पूरे शरीर को जहां तक भी हो ढक करके रखिए कि वो किसी भी पार्ट में आपको काटने ना पाए। ठीक, फिर मॉस्किटो पैच का भी प्रयोग किया जा सकता है। मॉस्किटो पैच भी आता है जो कि जैसे कि आपने पैच बना लिया, जैसे कि रात में आप सोते हैं कहते हैं कि हमने ये क्रीम लगा लिया, वो क्रीम लगा लिया, ऐसा लगा लिया, अब मच्छर आएगा तो ऊपर से वो कर, करेगा, या कहीं भी दिन में आप है, दिन में भी जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं तो लगा लिए पैच, तो आप जा रहे हैं मच्छर करीब में कहीं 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 बैठे हुए तभी वो दूर से चला जाएगा, वो कहते हैं मॉस्किटो पैच। अब तीसरा है विटामिन बी ट्वेल्व का प्रयोग करें। विटामिन बी ट्वेल्व जो क्या करता है, हमारे ब्लड सेल्स और प्लेट को स्वस्थ रखता है। जब उसको स्वस्थ रखेगा तो निश्चित रूप से प्लेटलेट्स की कमी नहीं होने पाती है। अब आता है मच्छरदानी में सोइए, मच्छरदानी में सोइए, ज्यादा ज्यादा मच्छरदानी में सोइए, वहां मच्छर पहुंचने ही वाला नहीं है। फिर घर में कपूर भी जलाएं, कपूर भी इसका ये है, कपूर के उससे के गंध से मच्छर दूर रहते हैं। फिर क्या, जहां पानी नहीं बदल सके वहां केरोसिन तेल प्रयोग करें। अब यह है कि कई जगह ऐसा भी होता है जहां पर कि आपको लगता है कि इतना बड़ा पानी हम कैसे इसको ड्रेन करेंगे, फिर कैसे भरेंगे, क्या करेंगे, और वो पानी अगर आपके लिए जैसे लगता है कि मतलब खाने पीने के इस्तेमाल के नॉर्मल पानी है जहां पर है कि उसको बार बार हटा नहीं सकते हैं, तो उसके अंदर फ्रिक्वेंटली आप केरोसिन तेल डालते रहिए, उससे उसके क्या एडीज के अंडे पनप नहीं पाएंगे। और जहां तक भी संभव हो, अगर आपको लगता है कोई ऐसी जगह पानी जिसको कि हम बार बार चेंज कर सकते हैं तो उसको साफ करिए, साफ करने के बाद उसको सुखा दीजिए एकदम। जब सुखाएंगे तो अंडे अपने आप ही खत्म इसके हो जाएंगे। फिर सूखने के बाद फिर पानी डाल दीजिए। तो ये क्या है, ये हमारा बचाव है जिससे कि हम इस डेंगू ऐसी बीमारी, जानलेवा बीमारी से भी बच सकते हैं। अब आता है कि अगर किसी को हो ही गया तो क्या करेंगे, ट्रीटमेंट डॉक्टर कैसे करते हैं। तो ट्रीटमेंट में क्या है, डॉक्टर पैरासीटामॉल का इस्तेमाल करते हैं। क्यों करते हैं, ये एनाल्जेसिक भी है और साथ ही साथ एंटीपायरेटिक भी है। पायरेटिक का मतलब था फीवर वर्ड होता है, वो दांतों के पायरिया से मत इसको जोड़िएगा। एनाल्जेसिक है तो दर्द निवारक, जो आपको पूरा दर्द हो रहा है, क्योंकि इसको जो है डेंगू फीवर को हट को हट।
हड्डी हड्डी तोड़ रोग भी कहते हैं, क्योंकि शरीर के सभी अंगों को हिला देता है। आदमी कहता है यार मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ, मेरे ये दर्द का वो का बैठा नहीं जा रहा, उठा नहीं जा रहा, कुछ कर नहीं पा रहा, ये दर्द कर रहा, इस सब होता है। ठीक, अब क्या है, अब पैरासीटामॉल क्या करता है, एक तो दर्द को कम किया, बुखार को कम किया, फिर सर दर्द को कम किया, फ्लू को कम किया, और भी बॉडी में जहां कहीं भी पेन है उसको एक साथ इलाज करता है। अक्सर क्या होता है कि लोग करते हैं, चल चले जाते हैं किसी केमिस्ट या उनसे नॉर्मल कोर्स में बुखार उखार हुआ तो एस्प्रिन ले लेते हैं, उनको मालूम नहीं होता है। एस्प्रिन लेना जो है घातक है। क्यों? क्योंकि ये आपके ब्लड को जो है वो पतला कर देता है। जब पतला कर देगा किसी चीज को तो उसके स्राव की गुंजाइश हो जाती है, और उसी स्राव के को रोकने के लिए तो प्लेटलेट्स काम करता है। इसलिए भूल से भी एस्प्रिन का प्रयोग ना करें। इसको मान लीजिए कि ये पच्चीस हजार वाट है, खतरा है 440 वाट वाला। फिर आइबुप्रोफेन, यह केवल ये ये भी खा लेंगे तो बॉडी में दर्द तो कम हो जाएगा, आपको लगेगा अरे मैं तो ठीक हो गया, लेकिन एक्चुअल ट्रीटमेंट तो हुआ ही नहीं, जड़ से उसका इलाज तो हुआ ही नहीं है। उसने केवल क्या किया, दर्द निवारक गोलियां क्या करती है, अक्सर दर्द निवारक एक तरह से एनेस्थीसिया का काम करती है। सिंपली वो किसी रोग का इस्तेमाल नहीं करती है। एनेस्थीसिया में क्या होता है, निश्चितता की स्थिति आ जाती है, दांत डॉक्टर करता है इंजेक्शन लगा देता है, किसी को ऑपरेशन होता है एनेस्थीसिया में डाल देता है। वो पता क्या है, आप सोचते हो क्या वो दर्द को कम करता है, ऐसा कुछ नहीं होता। वो पर्टिकुलर सर्टेन टाइम में क्या होता है, वो ब्रेन को सिग्नल नहीं भेजता है। जब ब्रेन को सिग्नल नहीं भेजता है तो आप किसी चीज का एहसास नहीं कर पाते हैं कि दर्द हो भी रहा है कि नहीं होता है। इसीलिए जब उसका असर कम होता है तब आदमी कहता है अरे जब तक दवा का असर था तब तक तब दांत में दर्द हुआ, सिर दर्द भी शुरू हो गया। एनीवे है, उसके आगे से बात नहीं करते। अब ये क्या है कि प्लेट, अब इंपॉर्टेंट चीज आता है प्लेटलेट्स। जब बुखार कम होने लगता है तो प्लेटलेट क्या करता है, यही घटना शुरू होता है। इससे अब प्लेट का, प्लेटलेट का रोल क्या होता है, प्लेटलेट का रोल यही होता है कि जहां भी भाई स्राव की स्थिति पैदा होती, चाहे पेट के अंदर हो, ब्रेन के अंदर हो, ये जा करके वहां ब्लड क्लॉटिंग कर देता है और ब्लड को वहां पर नए नए सेल्स बनाने की कोशिश करता है, जिससे कि वहां पर स्राव न होने पाए, तो न पेट के अंदर कोई बीमारी पैदा होने पाए, न ब्रेन हैमरेज ऐसी कोई स्थिति पैदा होने पाए। ठीक है, अब क्या था, हम देखिए ये हो, होता कितना है, नॉर्मल रिपोर्ट भी आप समझ सकते हैं। ये नॉर्मल लोगों में 1.5 से लेकर के 4.5 लाख पर माइक्रोलीटर होता है। ठीक है, अगर इससे कम होने लगा है तो समझिए कि वो आपके लिए अलार्मिंग है, वो आपके लिए अलार्म बजा रहा है, भैया सतर्क हो जाओ। तो खैर डॉक्टर इलाज करता है, कोई बात चिंता की बात नहीं है। इनके कम होने पर हम करते क्या हैं, ये है फॉलेट, फॉलेट का इस्तेमाल करते हैं जो कि विटामिन डी है और खून की कोशिकाओं के लिए जरूरी है। इसे फॉलिक एसिड भी कहते हैं। फॉलिक एसिड जो है ब्लड सेल्स के, के लिए सबसे जब ही जिम्मेदार है, इसलिए क्या कहते हैं कि फॉलिक एसिड को बढ़ाना चाहिए। अब हमने देखा इसका ट्रीटमेंट कैसे हो रहा है। अब नॉर्मल कोर्स में हम क्या देखेंगे, नॉर्मल कोर्स में देखें इसको बचाने के लिए तो घर में आप कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप ठीक हो गए उसके बाद मूंगफली खाइए, राजमा खाइए, संतरा खाइए, इसका खूब सेवन करें। ये क्या करता है, फॉलिक एसिड को बढ़ाता है, ठीक। अब तीसरी चीज होता है विटामिन बी ट्वेल्व, इसके लिए डॉक्टर दवाइयां भी आपको देता है। और, और उसके अलावा जो है देश घरेलू इलाज में क्या पनीर, अंडा, दूध का इस्तेमाल करें। और कहने को मांसाहारी जो होते हैं उनके तो कई चीजों खाते हैं, उसमें कई चीजें मिलती है, उसके बहुत चर्चा नहीं करने जाएगा मांसाहार के बारे में। बी ट्वेल्व की दवाइयां भी डॉक्टर देता है। लेकिन बी ट्वेल्व का रोल क्या होता है, ये आपके ब्लड सेल को स्वस्थ रखता है। तो जब ब्लड सेल को स्वस्थ रखेगा तो वो कहीं भी क्लॉटिंग कर लेगा, सब कुछ कर लेगा, कहीं से भी स्राव नहीं होने देगा। ये आपका रक्षक होता है, कहां जहां जरूरत पड़ी वहां पहुंच जाता है कि नहीं नहीं भैया रुके रहो, हम तुमको बाहर नहीं जाने देंगे, तुम घर की अमानत हो, ठीक है। फिर क्या है, एक और भी इंटरेस्टिंग बात है जिसकी हम चर्चा करते हैं कि लोग कहते हैं पपीते का बीज खाओ, पपीता खाओ, ये खाओ, वो खाओ। फैक्ट ये है कि डब्ल्यू एच ओ ने कभी इसको मान्यता नहीं दिया है, कोई भी हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को प्रूव नहीं कर सका है कि पपीता खाने से प्लेटलेट बढ़ता है। हाँ, टेस्ट में देखा गया था कि एक बार जानवरों के ऊपर जब टेस्ट किया गया, उनका मालूम उनके प्लेटलेट तो बढ़ते हैं, इसमें दो राय, उनके पपीते के छिलके का रस देने पे, लेकिन आदमियों पे इसके असर के लिए अभी तक कोई भी मतलब कि इस चीज को प्रूव नहीं कर सकता। लेकिन ये फल है, निश्चित रूप से फॉलिक एसिड को बढ़ाएगा, तो इसको खाने में भी क्या परहेज है, हमको पपीता भी खूब खाना चाहिए, ठीक है। और क्या है, अब आता है खूब पानी पिए, पानी खूब पिए। पानी, पानी क्यों खूब पिएंगे भैया, इसलिए क्योंकि अगर उल्टी वगैरह हो जाए तो डिहाइड्रेशन की पोजीशन आ जाती है। जब डिहाइड्रेशन होने लगेगा तो फिर उसको पानी नहीं मिलेगा, पानी नहीं मिलेगा तो आदमी जो है मर भी सकता है। इसलिए फ्रिक्वेंटली पानी पीते, लगातार पानी पीते, लगातार पानी पीते, उल्टी आ रही कोई बात नहीं, पानी पीते रहिए, जहां पे लेमन जूस, ये जूस, वो संतरा जूस, ये सब पीते रहिए, ठीक। अब अंत में क्या होता है, जब डॉक्टर के पास अगर ऐसी स्थिति पैदा हो गई, डेंगू का इलाज तो डॉक्टर ही करेगा। डॉक्टर ने जब इलाज कर लिया तो डॉक्टर अब कहता है भैया खूब दिन आराम कर लीजिए। कि आराम क्यों कर लिए, क्योंकि बॉडी की एनर्जी काफी खत्म हो चुकी है। तो जब बॉडी की एनर्जी काफी खत्म हो तो कोई रिस्टोर होना है ना, दोबारा से जब एनर्जी आएगी तभी तो कुछ काम कर पाएंगे, इसलिए खूब आराम कर लीजिए। आराम के बाद फिर जो है डॉक्टर दो विद इन सेवन डेज या आफ्टर सेवन डेज फिर पैथोलॉजी टेस्ट करवाता है, जिसमें कि क्या चेक करता है, मेनली क्या करता है, आपके प्लेटलेट्स को चेक करता है, प्लेटलेट कितना बढ़ा है, उसके अकॉर्डिंगली जो है आपको कहता है भैया आपका ट्रीटमेंट हो गया, now you are free from dengue fever. बच्चों उम्मीद करते हैं कि हमने एक जागरूकता के लिए इस वीडियो को बनाया है जो कि सबके लिए हेल्पफुल होगा। नेक्स्ट वीडियो में किसी और भी चीजों की हम चर्चा करेंगे। Till then bye bye.